अस्सलाम वालेकुम, गुड आफ्टरनून, welcome back. आप सबका मेरे चैनल पर वापस से स्वागत है। तो गोल्ड ने फाइनली 2222 डॉलर के हाइस बनाने के बाद 2165 के आसपास की क्लोजिंग दी है। एक तकरीबन 60 डॉलर का क्रैक, मेजॉरिटी ऑफ क्रैक था बिकॉज मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आ गई, मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग चालू हो गई थी। मैंने अपने डेली के वीडियो में ये कवर भी किया था कि मार्केट में एक अच्छी प्रॉफिट बुकिंग नज़र आ रही है। इवन दो आप देखोगे कि 60 डॉलर के आसपास क्रैश हुआ है gold, but again this is not a correction, this is just a profit booking और इसे कंसोलिडेशन भी कह सकते हैं। अब आने वाले दिनों में मार्केट कहाँ पे रहता है यही डिसाइड करेगा कि गोल्ड 2100 जाएगा कि 2200 वापस से जाएगा। बट जिस तरीके से गोल्ड प्राइसेस ने अपने पीक से थोड़ा सा एक क्रैक सा मारा है, थोड़ा सा गोल्ड अब ऐसा लग रहा है कि हो सकता है कि हमें 2100 की तरफ दिखाई देना शुरू कर दे। अगेन ये कोई सेलिंग कॉल नहीं है, ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट एक फोरकास्ट है कि इट इज़ पॉसिबल कि अगर गोल्ड ने 2150 के नीचे की क्लोजिंग दे दी तो हमें थोड़ा सा और रेड रेड गोल्ड प्राइसेस देखने को मिल जाए। अभी चार्ट पे चलेंगे तो पता चलेगा कि हम कौन से लेवल्स की बात कर रहे हैं। बट यस, गोल्ड में थोड़ी सी वीकनेस ज़रूर लग रही है। प्रॉफिट बुकिंग आई थी 2222 के आसपास से, बट एक अगेन दूसरा फैक्टर ये था कि डॉलर इंडेक्स में ज़बरदस्त तेज़ी आई। डॉलर इंडेक्स में एक बहुत ही एक सौ दो नब्बे या 103 के आसपास से डॉलर इंडेक्स था और 104.43 बंद हुआ है दो दिन में ही। डॉलर इंडेक्स की ज़बरदस्त तेज़ी की वजह से गोल्ड में डबल डबल क्रैक आए। तो ध्यान रखिएगा कि अगर गोल्ड में क्रैक आ भी रहा है तो dollar index will be another big factor, because ऐसा भी हो सकता है, काफ़ी टाइम ऐसा भी हुआ है कि गोल्ड प्राइसेस गिर रहे हैं और डॉलर इंडेक्स गिरना शुरू हो जाए, जिसकी वजह से गोल्ड प्राइसेस का जो सिवियर क्रैक है वो बिल्कुल कम हो जाता है और उसके नेक्स्ट जो है डॉलर इंडेक्स रुक जाता है और गोल्ड प्राइसेस ज़बरदस्त रिकवर हो जाते हैं। तो ऐसा भी कई बार हुआ है, तो प्लीज़ डॉलर इंडेक्स पे भी ध्यान दीजिएगा। काफ़ी टाइम से, यस आई टोटली अग्री, काफ़ी टाइम से ऐसा हो रहा है कि डॉलर इंडेक्स और गोल्ड डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, बट काफ़ी टाइम से ऐसा भी हो रहा है जब उनको कनेक्ट होना होता है तो इंटरडे में ही कनेक्ट हो जाते हैं। इसका मतलब यह है कि सपोज सुबह को डॉलर इंडेक्स और गोल्ड प्राइसेस दोनों ऊपर चल रहे हैं, दोनों साइमल्टेनियसली चल रहे हैं, दोनों को कोई एक दूसरे से मतलब नहीं है, लेकिन डेटा के बाद ऐसा होता है कि डॉलर इंडेक्स नीचे गिरता है और गोल्ड ऊपर जाता है, या फिर डॉलर इंडेक्स ऊपर जाता है और गोल्ड नीचे आता है। तो प्लीज़ ध्यान रखिएगा, गोल्ड के ट्रेडिंग के अंदर डॉलर इंडेक्स का बहुत बड़ा हाथ है और अभी आने वाले टाइम में फ़िलहाल रहेगा। तो इवन दो कभी-कभी ऐसा होता है कि डॉलर इंडेक्स डिस्कनेक्ट हो जाता है, कभी-कभी तो नहीं, आजकल तो बहुत टाइम ऐसा हो रहा है, बट फिर भी एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है डॉलर इंडेक्स का, ध्यान रखिएगा।
डॉलर इंडेक्स की 104 के ऊपर की क्लोजिंग थोड़ी सी वरीसम है। यस, 104 के ऊपर क्लोजिंग हुआ है तो थोड़ा सा पॉजिटिव जोन में चला गया है, थोड़ा सा नहीं पूरा ही पॉजिटिव जोन में डॉलर इंडेक्स चला गया है। तो इससे एक थोड़ा सा अगेन गोल्ड में प्रेशर रहने की संभावना है। अभी डॉलर इंडेक्स के लेवल्स भी मैं आपको आज के लेवल्स में दे दूंगा, तो मेक श्योर आपने पूरा वीडियो देखा है। पूरा वीडियो देखने से पहले प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो, नए आए हैं चैनल को तो सब्सक्राइब कर दीजिए। पेड सिग्नल्स और मार्केट की कमेंट्री की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब चार्ट्स पे चलते हैं, देखते हैं अगले हफ्ते क्या क्या एक्शन हो सकता है। तो ये गोल्ड है 2165 के आसपास बंद हुआ है, जैसे कि हमने बात करी। अगर आप गोल्ड का ये स्पाइक हटा दोगे, अगर ये स्पाइक को हम कट्टम कर दें, यानी कि स्पाइक को हटा दें, तो गोल्ड ने दो बार 2190 के आसपास से क्रैक दिया है। एक बार ये दिया है और एक बार ये भी दिया है। हम इसको अगर विक को हटा दें तो एक अच्छा 2190 2192 के आसपास का रेजिस्टेंस बनता है। That is smallest resistance, but yes सबसे बड़ा रेजिस्टेंस वही है Lifetime High के आसपास का, यही रेजिस्टेंस है। 2225 के आसपास का रेजिस्टेंस बनेगा इस वीक का, जो कि एक अच्छी रेंज है। बट दिक्कत यह है कि गोल्ड के अंदर इतनी ज़्यादा लंबी रेंज शुरू हो गई है कि गोल्ड में 50-50 70-70 डॉलर के रेजिस्टेंस सपोर्ट देने पड़ रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले अगले हफ्ते कौन-कौन से मेजर डेटा है वो देख लेते हैं। मंडे को न्यू होम सेल्स का डेटा है, ट्यूसडे को कोर ड्यूरेबल गुड्स और ड्यूरेबल गुड्स का डेटा है। Tuesday we have consumer confidence. Wednesday FOMC member की, माफ़ कीजिएगा, वेडनेसडे क्रूड ऑयल इन्वेंट्रीज है। Thursday early morning FOMC member की स्पीच है। ब्रिटेन की जीडीपी नंबर्स आएंगे, यूएस के जीडीपी नंबर्स आएंगे। 7:30 बजे पेंडिंग होम सेल्स है यूएस का। फ्राइडे कोर पीसी इंडेक्स आएगा। This is the most important inflation data. Federal Reserve का जो एक इन्फ्लेशन मापने का आंकड़ा है वो यही वाला है, तो प्लीज़ ध्यान दीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट आंकड़ा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा है। उसके बाद 9 बजे फेडरल रिजर्व चेयरमैन की स्पीच भी है।
अब पहले डॉलर इंडेक्स पे आ जाते हैं, फिर गोल्ड की तरफ चलेंगे। डॉलर इंडेक्स में आप ये देख सकते हो कि लास्ट दो दिन में कितनी ज़बरदस्त तेज़ी आई है। एक सौ तीन से एक सौ ती, एक सौ तीन बोलो या फिर आप ये लो बोल सकते हो, एक सौ तीन सत्रह के लो से एक सौ चार तैंतालीस तक के हाइज बनाए हैं लास्ट दो दिन में। और आप ये देख सकते हो दोनों दिन गोल्ड ने ज़बरदस्त क्रैक दिया है। तो अगेन जैसे कि हमने बात करी थी अभी, डॉलर इंडेक्स एक बहुत बड़ा फैक्टर है और जिस तरीके से ये बंद हुआ है एक सौ चार के ऊपर, अब थोड़ा सा गोल्ड के बायर्स को थोड़ी सी संभलने की संभलने की ज़रूरत है, बिकॉज जब तक ये अब एक सौ तीन पचास यानी कि तकरीबन इसके नीचे, एक सौ तीन पचास नहीं सॉरी माफ़ कीजिएगा, एक सौ तीन तीस के नीचे नहीं जाएगा या फिर एक सौ तीन बीस के नीचे नहीं जाएगा, तब तक डॉलर इंडेक्स परेशान कर सकता है गोल्ड के बायर्स को। तो अगर आप गोल्ड बाइंग में बैठे हैं तो डॉलर इंडेक्स पे बिल्कुल नज़र जमा के रखिएगा, इट इज़ इम्पॉर्टेंट फैक्टर और ये आने वाले दिनों में गोल्ड के बायर्स की तबीयत ख़राब कर सकता है। एक सौ तीन बीस के नीचे जाता है तो फिर परफेक्टली फ़ाइन है, बट क्योंकि हम ये वीकली एनालिसिस में हैं तो एक सौ तीन बीस, एक सौ तीन तीस के नीचे की क्लोजिंग होना ज़रूरी है, तो इस पे ध्यान दीजिएगा। बाकी गोल्ड पे आ जाते हैं। गोल्ड फ़िलहाल अभी भी पॉजिटिव जोन में है, जैसे कि हमारा सेटअप काफ़ी हफ्तों से चल रहा है, काफ़ी महीनों से चल रहा है, अभी भी पॉजिटिव जोन में है। जब तक हमारा सपोर्ट ब्रीच नहीं होता है गोल्ड प्राइसेस पॉजिटिव जोन में ही रहेगा। और गोल्ड प्राइसेस का सपोर्ट कहाँ है? गोल्ड प्राइसेस का सपोर्ट है यहाँ इस कैंडल के नीचे, दो हज़ार अस्सी के नीचे, दो हज़ार पचहत्तर के आसपास का गोल्ड का सपोर्ट है। गोल्ड को ये लेवल ब्रेक करना होगा और ये लेवल ब्रेक करने के बाद क्लोजिंग देनी पड़ेगी, यानी कि 2075 के नीचे की क्लोजिंग होगी गोल्ड के अंदर, तो फिर गोल्ड 2050 और 2020 तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है 2225 का। ट्रेंड इसका पॉजिटिव है, बट ध्यान रखिएगा ये इंट्राडे ट्रेंड है, इंट्राडे ट्रेंड नहीं है, ये वीकली ट्रेंड है। इंट्राडे ट्रेंड के लिए आप मेरा वीडियो देख सकते हैं, मंडे टू फ्राइडे चैनल पे आता है, उसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे वीडियो मिस ना हो। अब आते हैं सिल्वर पे। सिल्वर में भी ज़बरदस्त क्रैक दिखाई दिया। सिल्वर में आप भी देख सकते हो पच्चीस अठहत्तर से, अगेन अगर आपको याद हो तो हमने इस विक की बात करी थी, ये विक जो है बहुत ही, ये वाली जोन जो है काफ़ी डेंजरस जोन है और अगेन छब्बीस डॉलर उससे ब्रीच नहीं हुआ और उसके बाद क्रैक हो गया। छब्बीस डॉलर का एक ज़बरदस्त रेजिस्टेंस था मार्केट के अंदर जो अभी भी सिल्वर से ब्रीच नहीं हुआ है।
पच्चीस अस्सी से तकरीबन चौबीस बयालीस, दो दिन के अंदर ही। चलिए इस वीक का रेजिस्टेंस सपोर्ट क्या है देख लेते हैं। इस वीक का सपोर्ट है तेईस पचास का, रेजिस्टेंस है छब्बीस डॉलर का। ट्रेंड इसका फ़िलहाल पॉजिटिव ही है, ट्रेंड में कोई चेंज नहीं आया है। कुछ भी ट्रेंड में चेंज आएगा तो आपको Market Commentary में बता ही दूंगा, तो मेक श्योर आपने Market Commentary का भी सब्सक्रिप्शन ले रखा है। क्रूड ऑयल पे आते हैं। क्रूड ऑयल में हाइस बने फाइनली 83 डॉलर के, बहुत ही स्लो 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 चल रहा है ये। I was expecting थोड़ा सा और ज़्यादा तेज़ी आए इसके अंदर, बट अगेन बहुत ही स्लो चल रहा है, बट अगेन ऊपर ही चल रहा है, नीचे आने की ज़्यादा कोशिश हो नहीं रही है। एटी थ्री डॉलर के हाइस बनाने के बाद एट्टी डॉलर के आसपास के लोज बने। इससे इसका ट्रेंड तो चेंज नहीं हुआ है, बट यस तीन डॉलर का क्रैक तो है ही। सपोर्ट है इस वीक का पचहत्तर dollar, seventy five dollar will act as major support. इसके नीचे की क्लोजिंग का मतलब है सत्तर डॉलर तक जा सकता है। रेजिस्टेंस है एट्टी सिक्स डॉलर, ट्रेंड है पॉजिटिव, तो रखिएगा ख्याल। बाकी पेड सिग्नल्स और Market Commentary की जानकारी के लिए मेरी टीम का व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।